आज की कहानी है आखिरी प्रयास महामंत्री को सौप दिया महामंत्री गाव के सर्वश्रेष्ट मूर्तिकार के पास गया और उसे वो पत्थर देते हुए बोला महराज मंदिर में भगवान विश्नु की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं साथ देवस के भीतर इस पत्थर से भगवान विश्णू की प्रतिमा तैयार कर राजमहल पहुचा देना, इसके लिए तुम्हें पचास स्वर्ण मुद्राएं दी जाएंगी पचास स्वर्ण मुद्राओं की बात सुनकर मूर्तिकार खुशो गया और महामंत्री के जाने के उपरांट प्रतिमा का निर्मान कार्या प्रारंब तरने के उद्देशे से अपने ओजार निकाल लिये अपने ओजारों में से उसने एक हथोड़ा लिया और पत्थर तोड़ने के लिए उस पर हथोड़े से वार करने लगा किन्तू पत्थर जसका तस रहा मूर्तिकार ने हथोड़े के कई वार पत्थर पर किये किन्तू पत्थर नहीं चूटा पचास बार प्रयास करने के उपरांथ मूर्तिकार ने अंतिम बार प्रयास करने के उद्देशे से हथोड़ा उठाया किन्तु ये सोचकर हथोड़े पर प्रहार करने के पूर्वी उसने हाथ कीच लिया कि जब पचास बार वार करने से पत्थर नहीं तूटा तो अब क्या तूटेगा वो पत्थर लेकर वापस महामंत्री के पास गया और उसे यह कह वापस कराया कि इस पत्थर को तोड़ना नामुम्किन है इसलिए इससे भगवान विश्णू की प्रतिमा नहीं बन सकती महामंत्री को राजा का आदेश हर स्थिती में पूर्ण करना था इसलिए उसने भगवान विश्णू की प्रतिमा निर्मित करने का कार्य गाव के एक साधारन से मूर्तिकार को सौप दिया पत्थर लेकर मूर्तिकार ने महामंत्री के सामने ही उस पर हथोडे से प्रहार किया और वो पत्थर एक बार में ही तूट गया पत्थर तूटने के बाद मूर्तिकार प्रतिमा बनाने में जुट गया इधर महामंत्री सोचने लगा कि काश, पहले मूर्तिकार ने एक अंतिम प्रयास और किया होता, तो सफल हो गया होता और पचास स्वर्न मुद्राओं का हगदार बनता। कहानी से सीख, मित्रों, हम भी अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों से दोचार होते रहते हैं। कई बार किसी कार्या को करने के पूर्विया किसी समस्या के सामने आने पर उसका निराकरन करने के पूर्वी हमारा आत्म विश्वास डगमगा जाता है और हम प्रयास किये बिना ही हार मान लेते हैं। कई बार हम एक दो प्रयास में असफलता मिलने पर आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं। जब की हो सकता है कि कुछ प्रयास और करने पर कार्य पूर्ण हो जाता या समस्या का समाधन हो जाता। यदि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो बार बार असफल होने पर भी तब तक प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए जब तक सफलता नहीं मिल जाती। क्या पता जिस प्रयास को करने के पूर्व हम हाथ कीच ले वही हमारा अंतिम प्रयास हो और उसमें हमें काम्याबी प्राप्त हो जाए।